हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ रास्प्रिया और आपका स्वागत है हमारा चैनल को कुछ रास्प्रिया में तो रक्सा बंधन की तेहार आने वाला है और खूब सारा मिठावे का सीजिन भी उसी कैसा तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही इजी और बह हुआ और तो थीग हम तब और थहां से मिए लगले लोग लिए है इसको में और वारी तोमिर अदे कट करूंगे यह एक छहोटा चुमच लेंगे तो यहां मैने ले लिया है एक पेन इसको रखा है मैने बिल्कुल low flame में अब हम इसमें add करेंगे घी घी जीसे ही milk हो जाए add करेंगे नारियल का बुरादा इसको हम भुन लेंगे बिल्कुल low flame में इसमे तरह से चलाते जरूर रहें बरना नारियल जो हे जब तब इसका कच्चापन खतम नहीं हो जाएगा ये देखिए हलका golden brown हो गया नारियल का बुरादा और इसी समय पे मैंने add कर दिया है condensed milk ये मैंने 200 gram condensed milk add किया है और इन सब को अच्छे से मीज कर लेंगे नारियल का बुरादा थोड़ा सा soft करने के लिए हमें इसको condensed milk के साथ पकाना जरूरी है बना नारियल का बुरादा सोप नहीं होगा इसको अच्छे से मीज करने के बाद आप हम इसमें add करेंगे रोज शीरॉप अगर आप प्लेन लड्डू बना रहे हो तो ये आप रोज शीरॉप add करने वाला steps कीप कर सकते हैं रोज शीरॉप को हम अच्छे से mix कर लेंगे रोज शीरॉप अच्छे से mix होने के बाद में इसमें डाल नहीं हूँ इलाइची का powder अगर आपके पास रोज शीरॉप नहीं है तो आप इस पे रूप अपजा भी add कर सकते हैं उससे भी काफी अच्छा flavor आ जाता है यह देखें बिल्कुल ready हो गया है हमारा coconut लड्डू का mixture आप मैं इसको एक plate में निकाल लूँगी यह देखें यह हमने ले लिया है थोड़ी सी बड़ी plate इसको बहुत ज्यादा थंडा ना कर ले वरना इसको लड्डू बांदने में दिक्कत होगी शेप नहीं आएगी लड्डू की यह देखें थोड़ा सा लड्डू का mixture में ने हाथ में लिया इसको बहुत हलकी हाथों से प्रेस किया और दोनों हाथों की बीच में रोल कर लिय यह देखिए कितना अच्छा और स्मूथ लड्डू बनके त्यार है आप मैं इसको रॉल करूंगी हमारी coconut powder में जिसे में बारी करके रखा था यह देखिए बहुत ही testy soft और easily बनने वाली हमारी नारेल का लड्डू बनके त्यार है इसी तरह से मैं बाकी का लड्डू भी ब तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक और share करें और चनल को subscribe करना ना भूले मिलते हैं नेक्स recipe वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई